हेई गाइस वल्कम बैक टो मैं चैनल कैसो आप सब उमीद आप सब बहुत बढ़ी आऊंगे और आज किस वीडियो बात करने वाले हैं हम सब के लिए 140 कडोर जन संक्या के लिए ये दिल दुखाने वाली नियुज है इंडिया वसिज ऑस्टेलिया पहला सेमी फाइनल हार के साथ सभी का दिल तोड़ा है अगर हमारी लड़कियों ने क्या खूब लड़ी है जबर्दस ये गाना वहां पे सेट हो रहा है दिल के अर्मा आसों में बह गए खैर पूरी बात करते हैं पूरी वीडियो देखिए वीडियो को सुरॉर करणेसे बिटा देखिए कि अगर आप सब हमारे चैनल में नया है तो प्लीमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आप हमारे इस वीडियो को फेस्बूक पेज पे देख रहे हैं तो प्लेज फेस्बूक पेज को भी फॉलो ज़रू करें कि आप सब का प्यार मुझे बहुत जरूरत है यार तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं हार हुई है पर हार मानने वाले हम भारती हैं तो बिलकुल नहीं है हार हुई है 140 करोड़ जंसिंग कि पूरी इंडियन टीम की नहीं पूरी देश की हुई है पुरा देश आपके साथ है नगर थोड़ा सा दुख तो होता है ना क्यूंकि आपने वर्ल कप के सेमी फाइनल में हा रहा है और हारा कैसे वो 2019 में महेंदर सिंग घोनी जी का रन आउट याद आता है और कल सेम कंडिसन पे थी अगर वो रह जाते आखरी के और दो अब पर इंडियन टीम इंटु दा फाइनल हो सकती थी अखैर देर हो चुकी है अभी तो अब इस साल कुछ ने कर सकते आने वाले जो वर्ल का को उसमें कुछ कर सकते हैं अधर महेंदे सिंग्धोनी का विकेट गवाया था मैच हाच चुकी थी इंडिया इधर कल हर्मन क्रीट को और जो इंडियन की कपतान है जो कल तो बिल्कुल सीना तान के चले थी और वो याद है इसको 15 पर कम स्कोर पर रोका है यानि की बाउंडरी जो जा रहे थी उनको दो रण पर तब्दिल किया है जो दो होने चाहिए वहां पर एक पर तब्दिल किया और स्टेरियन वाले सामेशा से अच्छी चेतरक्षान है उनकी स्ट्रॉंग अगर कोई पोई चीज है तो वह उनके बाद जो आखरी के उन्होंने चाल अवर में रण बनाएं चाल शक्के जड़े वहां पर इंडियन टीम पीछे होगी कल इंडिया के टॉप अर्डर बले बाद जो उनका नाचलना इंडियन टीम के लिए बहुत बुरी ख़बर है मगर जिस तरीके से हर्मन प्रीट प कमबैक करना है क्योंकि इंडियन टीम हमें इसा कमबैक करती है करती देखा गया है उम्मीद है कमबैक करेगी हम सब आपके साथ है आप सब कमबैक करोगे हमारी छोरी छोडों से कम है के सो गाइस वीडियो में इतना ही आगे आने वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सबस्टाइब जरूर करें तब तक के लिए अलवीदा थेंक ये सो मच